हाय ऑल, आप सभी का फिर से hope and learn में स्वागत है। तो आज इस वीडियो के अंदर हम लोग डिस्कस करेंगे करंट अफेयर्स ऑफ झारखंड 21 फरवरी 2020। इससे पहले 1 से लेकर के 20 फरवरी तक के करंट अफेयर्स अपलोड कर दिए गए हैं, उसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया गया है, आप वहां से वीडियो का लाभ उठा सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का करंट अफेयर्स। इससे पहले कि मैं करंट अफेयर्स स्टार्ट करूं, आप लोगों के लिए हर दिन की तरह दो गूगली क्वेश्चन है। आप लोगों को क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना है और फिर कमेंट बॉक्स में इसका सही आंसर लिख के बताना है। कल मैं इन दोनों क्वेश्चन का सही आंसर बताऊंगा। झारखंड में जनजातीय विद्रोह में इनमें से कौन सा राजनीतिक कारण नहीं था? So which of the following was not a political cause of tribal revolt in Jharkhand? आंतरिक स्वतंत्रता पर आघात, आदिवासी के प्रदेशों पर अधिकार, निर्वाह के साधनों पर ब्रिटिश नियंत्रण या फिर अधीनस्थ कर्मचारियों द्वारा शोषण। और दूसरा जो ट्रिकी क्वेश्चन है, जो गूगली क्वेश्चन है, वो है निम्न में से कौन सा जिला है जो किसी अन्य राज्य के साथ अपनी सीमा साझा नहीं करता है? So which of the following is a district which does not share its border with a neighbouring state? Ranchi, Deoghar, Khunti या फिर Chatra. Attempt this questions and mark your answer. Jharkhand में गंभीर रूप से कुपोषित बच्चों के लिए किस अस्पताल में सेंटर ऑफ एक्सीलेंस की स्थापना की जाएगी? So in which hospital of Jharkhand will the centre of excellence be established for severely malnourished children? तो जो सेंटर ऑफ एक्सीलेंस जिस हॉस्पिटल में स्थापित की जाएगी वो है रिम्स, वो है रिम्स। यहाँ पे कुछ बातें कही हुई हैं, आप पढ़ सकते हैं। पूरे राज्य में देवघर में सबसे कम पाँच फीसदी और खूंटी में सबसे सर्वाधिक सत्ताईस दशमलव तीन फीसदी कुपोषित बच्चे पाए जाते हैं। झारखंड की किस संस्था को N C S T leadership award 2020 से नवाजा गया है? Which Jharkhand organisation has been awarded the N C S T National Commission for Scheduled Tribe Leadership Award 2020? Shakti, Asha, Pahal या फिर इनमें से कोई नहीं। तो देखिए एक फाउंडेशन है, उनका नाम है Asha, Association for Social Justice and Human Awareness. तो इनके जो सचिव हैं ना, उनका नाम है अजय जायसवाल। तो इनको दिल्ली में, इनको दिल्ली में अर्जुन मुंडा के सामने एन सी एस टी के प्रेजेंस में इनको ये अवार्ड से सम्मानित किया गया है। यहाँ पे कुछ बातें लिखी गई हैं, आप इन्हें गो थ्रू कर सकते हैं। द ओपन फ्रेम झारखंड के किस महानायक के जीवन पर आधारित फिल्म है? The Open Frame is a film based on the life of which great hero of Jharkhand? तो इन्हें दी वाटरमैन ऑफ झारखंड भी कहा जाता है, क्योंकि, क्योंकि पास्ट में इन्होंने झारखंड में ड्राउट से लड़ा था, सूखे से लड़ा था और इसीलिए इन्हें पद्मश्री से भी सम्मानित किया गया था। तो इनका नाम है Padmashri Simon Oraon. Option A Padmashri Simon Oraon. झाविमो का विलय भाजपा में कब हुआ?
When did JVM merge with BJP? तो जो जेवीएम है जिसका फुल फॉर्म होता है झारखंड मुक्ति मोर्चा, इनके जो अध्यक्ष हैं उनका नाम है बाबूलाल मरांडी और ये झारखंड के सबसे पहले चीफ मिनिस्टर थे। He was the first CM of Jharkhand. तो हाल ही में झाविमो का जो है वो भाजपा में विलय हुआ है और वो हुआ है 27 फरवरी 2020 के अंदर, 27 फरवरी 2020। कुछ बातें यहाँ पे कहीं कहीं आप पढ़ सकते हैं। बाबूलाल मरांडी के नेतृत्व में झारखंड विकास मोर्चा 17 फरवरी 2020 को रांची में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह, भाजपा अध्यक्ष जगत प्रकाश नड्डा और झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्रियों रघुवर दास और अर्जुन मुंडा की उपस्थिति में रांची में भाजपा के साथ विलय हुआ है। रणजी ट्रॉफी में झारखंड के अब तक के सबसे कामयाब बल्लेबाज कौन बन गए हैं? So who has become the most successful batsman of Jharkhand in Ranji Trophy so far? Saurabh Tiwary, Ishank Jaggi, Ishan Kishan या फिर इनमें से कोई नहीं। तो जो सबसे मोस्ट सक्सेसफुल बैट्समैन बने झारखंड के रणजी ट्रॉफी में वो हैं सौरभ तिवारी। सौरभ तिवारी, इन्होंने कुल रन 6452 रन बनाए हैं और इसके साथ ही वो झारखंड में सबसे सर्वाधिक रन बनाने वाले बल्लेबाज बन गए। हेमंत सोरेन की सरकार आगामी बजट कब पेश करेगी? So when will Hemant Soren government present the upcoming budget? तो अब नई सरकार आ चुकी है, वो जेएमएम की सरकार है और जो बजट पेश होने वाली है वो होगी 3 मार्च को, 3 मार्च 2020। यहाँ पे कुछ और बातें कही गई हैं, आप पढ़ सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं आपसे कल इसी टाइम पे। Thank you for watching, have a nice day.